दोस्तों IPL 2020 के ऑक्शन खत्म होने के बाद आईपीएल की आठों फ्रेंचाइजियों ने अपने दल में कुछ ऐसे खतरनाक खिलाड़ियों को शामिल किया था। उनके प्लेइंग इलेवन कॉम्बिनेशन को और भी ज़्यादा संतुलित बनाएँ और उनकी टीम को काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार शुरुआत दिलाएँ। वो बल्लेबाजी का पक्ष हो या फिर वो गेंदबाजी हो। दोस्तों, सारी ही टीमों ने इस साल अपनी टीम में काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर कड़ियों को हटाने की कोशिश करी है। अच्छा प्लेइंग इलेवन कोर बनाया है, जिसके कारण सारी टीमें एक सामान्य दिख रही हैं और इस साल का कॉम्पिटिशन काफ़ी ज़्यादा तगड़ा होने वाला है। कोई टीम ज़्यादा खतरनाक, ना ज़्यादा ताकतवर, ना ज़्यादा कमज़ोर और ना ज़्यादा हल्की दिखाई दे रही है। टीमों में एक बराबर दमखम दिखाई दे रहा है। तो इस साल का आईपीएल सीज़न 2020 काफ़ी ज़्यादा रोमांचक होने वाला है। लेकिन दोस्तों, kings xi punjab की टीम इस साल काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिखाई दे रही है, क्योंकि हमेशा से ही उसका बॉलिंग लाइनअप काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर माना आता जा रहा है। लेकिन इस साल kings xi punjab के हेड कोच अनिल कुंबले ने अपने दल में कुछ युवा गेंदबाज और दिग्गज ओवरसीज मीडियम पेसर गेंदबाजों को शामिल किया है, चाहे वो स्पिनर हो चाहे वो मीडियम पेसर हो, जिसके कारण kings xi punjab की टीम की गेंदबाजी काफी ज्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, इसी के ऊपर लेके आया हूं मैं अपना आज का ये वीडियो। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं इलेवन पंजाब की टीम के पास ऐसे कौन से खतरनाक गेंदबाज है जो कि इस साल उसे आईपीएल का खिताब जिताने में मदद कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, उसमें दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप लोगों को मिल पाए नोटिफिकेशन हमारे लेटेस्ट वीडियोस की और आप लोग आनंद उठा पाए हमारी मजेदार वीडियोस का। अगर दोस्तों kings xi punjab की टीम के बॉलिंग लाइनअप में नजर डाली जाए तो हमें हार्दस विजलोन, शेल्डन कॉटरेल और क्रिस जॉर्डन जैसे आक्रामक गेंदबाज दिखाई देंगे। अपनी तेज रफ्तार से अपनी सामने वाली टीम को ध्वस्त कर सकते हैं और इनका साथ निभाएंगे Indian medium pacer Mohammed Shami. तो ये चारों ही गेंदबाज काफी ज्यादा निरंतर गेंदबाजी करते हैं और 140 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से निरंतर गेंदबाजी कर सकते हैं। दोस्तों, इन चारों ही खिलाड़ियों के पास इंटरनेशनल करियर का अनुभव भी है। जी के साथ दोस्तों kings xi punjab की टीम ने इस साल अपने दल में कुछ शामिल किए हैं कुछ युवा खिलाड़ी भी, जैसे कि विश्नोई जैसे अंडर 19 रिस्ट गेंदबाज जो कि काफी ज्यादा कारगर साबित हुए थे अंडर 19 वर्ल्ड कप में भारत के लिए, और इस साल उम्मीद लगाई जा रही है कि पंजाब के लिए भी वो अच्छा प्रदर्शन करके दिखाएंगे। तो इस लिस्ट में दूसरा नाम है ईशान पोरेल। ईशान पोरेल एक युवा मध्यम गति गेंदबाज है और काफी अच्छी गेंदबाजी करते हुए दिखाई दे सकते हैं इस साल पंजाब के लिए। दोस्तों, पंजाब की टीम के पास हमेशा से ही कारगर सिद्ध होते हुए मुजीब उर रहमान है जो कि एक अफगानिस्तान के मिस्ट्री स्पिनर है। पिछले कुछ सालों की तरह इस साल भी उम्मीद जताई जा रही है कि वो पंजाब के लिए काफी अच्छा प्रदर्शन करते दिखाई दे सकती हैं। तो ये थे कुछ गेंदबाज जो कि इस साल पंजाब की टीम को आईपीएल सीजन 2020 जिताने में अहम भूमिका निभा सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को, साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप लोगों को मिल पाए नोटिफिकेशन हमारे लेटेस्ट वीडियोस की और आप लोग आनंद उठा पाए हमारी मजेदार वीडियोस का। तो दोस्तों धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए और हमारी सारी वीडियोस को इतना प्यार दीजिए। Thank you दोस्तों।